एक बार की बात है दोस्तों, 12 से 13 साल का बच्चा अपने घर के पास से एक दुकान में गया और दुकानदार से बोला कि अंकल, क्या मैं एक फोन कर सकता हूं? दुकानदार ने अपनी सहमत जताई और वह उसने बच्चे को हाँ में जवाब दिया। तो वह बच्चा फोन के पास गया और उसने एक नंबर डायल किया और नंबर डायल करते ही उधर से एक महिला की आवाज आई। दुकानदार ने उस बच्चे को ध्यान से सुना और तभी उस बच्चे ने जब फोन में बात की, दुकानदार को पता चला कि सामने एक महिला है। और तभी वह बच्चा कहता है कि मैडम, मुझे पता चला है कि आप अपने बगीचे की देखभाल करने के लिए कोई आदमी ढूंढ रही हैं। मैं आपके बगीचे में काम करना चाहता हूं, क्या आप मुझे मौका देंगी? महिला ने जवाब दिया, नहीं, मैंने कुछ समय पहले ही एक लड़के को रख लिया है, अब मुझे किसी नए आदमी की जरूरत नहीं है। तभी बच्चे ने कहा, मैडम, यदि आप मुझे मौका दें तो मैं उस लड़के को दी जाने वाली सैलरी से भी आधी सैलरी पर काम कर सकता हूं। महिला ने तुरंत जवाब दिया, नहीं, मैं उस लड़के के काम से संतुष्ट हूं, अब कोई और आदमी नहीं बदलना चाहती। तभी फिर से बच्चे ने कहा, मैडम, मैं उसी वेतन में आपके बगीचे के चारों तरफ के रास्ते को भी साफ कर दिया करूंगा। तभी महिला ने फिर से उत्तर दिया, नहीं, मुझे कोई नया आदमी नहीं चाहिए, धन्यवाद। और इतना कहकर महिला ने फोन रख दिया। तभी बच्चे के चेहरे पर मुस्कुराहट तैर सी गई। बच्चा अंदर ही अंदर खुश हुआ और तभी दुकानदार उस बच्चे को देखा और उसे दया आ गई। दुकानदार ने कहा कि बेटा, मैं तुम्हारी बात बड़े ही ध्यान से सुन रहा था, मैं तुम्हारी बातों से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ हूँ। तुम्हें काम की तलाश है और मुझे तुम्हारे जैसे ही एक लड़की की तलाश है जो बहुत ही ईमानदार हो। मैं तुम्हें अपनी दुकान पर काम देता हूं, क्या तुम काम करोगे? बच्चे ने कहा, नहीं अंकल, मुझे कोई नौकरी नहीं चाहिए। दरअसल मैं वही लड़का हूं जो उस महिला के यहां काम करता है। मैं तो केवल यह देखना चाहता था कि क्या वह मैडम मेरे काम से संतुष्ट है या नहीं। मुझे यह जानकर बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है कि वह मैडम मेरे काम से बहुत ही ज़्यादा खुश है और यकीनन आज मेरी खुशी का कोई भी ठिकाना नहीं है। दोस्तों, यह एक छोटी सी कहानी हमें हमारे जीवन में बहुत बड़ी बात सिखाती है कि आप जिस भी काम को कर रहे हैं, जिसके यहाँ भी काम कर रहे हैं, मन लगाकर काम करें, ईमानदारी से काम करें, ताकि आपका काम जिसके यहाँ आप काम कर रहे हो उसके दिल तक आपका काम दिखना चाहिए। ईमानदारी से काम करिए दोस्तों, यकीनन आप जहां भी होंगे, जैसे भी होंगे, लोग आपसे जरूर खुश होंगे। यह कहानी पसंद आई हो तो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। इस कहानी को लाइक करें और तक शेयर करें। शुक्रिया।